नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन सर TVL Coaching में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यह वीडियो बिहार Polytechnic, Paramedical या बिहार ITI का मैथ के LCM चैप्टर का दूसरा वीडियो है। आपने पहले वीडियो को नहीं देखा है तो आप जा करके देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो तेरह नंबर सवाल आप देख सकते हैं, बारह तक सवाल हम उसमें बना चुके हैं। सारे सवाल आपके बोर्ड मॉडल टाइप के हैं, सभी परीक्षा में कभी ना कभी पूछे गए हैं और आपके परीक्षा में इसी टाइप के सवाल आते हैं। आपका कंपटीशन आसानी से निकल सकता है यदि इन सभी सवालों का आप सॉल्यूशन देखें या उसे फिर अपने कॉपी में नोट करें तो ठीक है। तो आप देख सकते हैं तेरह नंबर सवाल लिखा हुआ है, पाँच साइकिलों चालक क्रमशः चार, पाँच, सात, आठ और दस सेकंड के अंतराल पर चलना शुरू करते हैं, ठीक है। मतलब पांच गो साइकिल चलाने वाले व्यक्ति हैं और वे सभी ना मतलब कुछ समय अंतराल के बाद चलना शुरू करते हैं। पहला व्यक्ति चार सेकंड बाद जाता है, फिर दूसरा पाँच सेकंड बाद, तीसरा सात सेकंड बाद, चौथा आठ सेकंड बाद और पांचवा दस सेकंड के बाद जाता है। तथा किसी समय पर एक साथ रुकने में कितनी देर बाद वे फिर एक साथ चलना शुरू करेंगे। तो इस टाइप के सवाल पूछेगा तो आपको सबका LCM निकालना होगा। तो आप LCM निकाल सकते हैं, चार, पाँच, सात, आठ और दस का आप LCM निकालिएगा तो ये दो से जाएगा, दो दूना चार, पाँच, सात, दो चौका आठ, दो पच्चीस दस, फिर दो से दो एकम दो, पाँच, दो सात सात, दो दूना चार, पाँच के पाँच, और पाँच जाएगा एक, पाँच एकम पाँच, सात, दो, पाँच एकम पाँच गुना कीजिएगा, दो सौ चौदह, चौदह पाँच सत्तर, सात दो चौदह, चौदह नौ अट्ठाईस, यानी दो सौ अस्सी जो आपका आया LCM हुआ। तो यहाँ पे सेकंड पूछ रहा है तो आपको पता होगा एक मिनट में साठ सेकंड होता है। आप इसमें साठ से भाग कीजिएगा तो छः चौका चौबीस और फिर यहाँ पे जीरो चार कैंसिल हो गया, यानी चार मिनट चालीस सेकंड जो होगा आपका सही उत्तर होगा। आप ऑप्शन नंबर बी पर टिक कीजिएगा। जब भी आपके ना इस टाइप के सवाल आएगा अंतराल वाला और एक साथ फिर पूछेगा ना तो आपको LCM ही निकालना होगा। सारे सवाल लंबे लंबे होते हैं, आपको अंतराल देखना है और फिर बाद में एक साथ देखना है और उन सवाल का आपको LCM निकालना होगा, ठीक है। अगला सवाल आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है वह सबसे छोटी संख्या मालूम कीजिए जिसे आठ, बारह तथा सोलह से भाग दिया जाए तो हर बार शेष तीन बचे और सात से भाग दिया जाए तो शेष कुछ नहीं बचे, ठीक है। तो आपको देखना होगा आठ है, बारह है, सोलह। इन तीनों का आप LCM निकालिएगा तो आपके आएगा लगभग अड़तालीस आएगा। क्या आएगा जी? अड़तालीस आएगा, क्योंकि अड़तालीस आठ के पारा में भी है, बारह के पारा में भी है, सोलह के पारा में भी है। तो अड़तालीस जो आया आया आपका। अब अड़तालीस को इस प्रकार खंडित करेंगे। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पहले एक में अड़तालीस से गुना करेंगे, फिर तीन ऐड करेंगे, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अड़तालीस और तीन इक्यावन, इक्यावन जो है सात से विभाज्य नहीं है। फिर यहाँ पर दो गुने अड़तालीस प्लस तीन, तो अड़तालीस गुना का छियानवे, छियानवे तीन निन्यानवे, निन्यानवे जो है ये भी आपका सात से विभाज्य नहीं है। और तीन गुने अड़तालीस प्लस तीन, तो तीन आठ चौबीस की चार आठ से दो चार तीन बारह चौदह, एक चौवालीस तीन एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस जो है आपका सात से विभाज्य है, तो आपका एक सौ सैंतालीस जो होगा यही आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर सी ए पर टिक कीजिएगा। जब भी इस टाइप से सवाल आएंगे तो आपको इसी टाइप से हल करने होंगे। आपको एक में LCM से गुना करना होगा और जितना कहेगा उसको आप क्या कीजिएगा, ऐड कीजिएगा, ठीक है। बच्चा कह रहा है तो ऐड करना पड़ेगा और देखना होगा कि कौन इसमें से सात से विभाज्य होने वाला है और वही आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला सवाल है, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जो 12, 13, 14, 15, 16, 17 से पूरी तरह विभाजित हो सकती है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि 12 का, 13 का, 14, 15, 16, 17 का आपको LCM निकालना है। आप इन सब का LCM निकालिएगा तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर जो होगा 1260 होगा, ठीक है। और आपको देखना होगा भाई ऑप्शन के आधार पर कि इन सबको हम बारी बारी से यदि इसका हम निकालते हैं क्या एच सी एफ, तो कितना आंसर आएगा, एक ही आएगा। तो इसमें एक ऐड कीजिएगा तो आपका क्या होगा, बारह बारह सौ इकसठ जो होगा आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर सी पर आप टिक कीजिएगा, ठीक है। ये ट्रिकली है, आपको सबसे पहले LCM निकालना है और देखना है कि सब क्रमागत है तो क्रमागत संख्या का पता है मौसा कितना होता है, एक होता है, उसको आपको LCM में ऐड कर देना है और वही आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हैं चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी जो दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात से पूरी तरह विभाजित हो जाएगी और हर बार आपका शेष एक बचेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इन सब का आप LCM निकालिएगा तो इसका भी आंसर बारह सौ साठ ही आएगा। और इन सभी ये, ये सभी क्रमागत ही है तो इसमें भी आप एक ऐड कीजिएगा क्योंकि मौसम सबका एक ही आएगा, तो इसका भी आंसर आपका बारह सौ इकसठ ही आएगा। ऑप्शन नंबर डी पर आप टिक कीजिएगा। तो जब भी इस टाइप से सवाल आएंगे और आएंगे क्या आते हैं हर साल, आपको क्वेश्चन बैंक उठाकर देख सकते हैं, आप प्रीवियस ईयर का बुक देख देख सकते हैं, इसी टाइप के सवाल आते हैं तो आपको बार बार प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। आपका प्रैक्टिस सही होगा तो ही तो आप सवाल सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल है, वह सबसे छोटी संख्या जिसे 35 से भाग देने पर शेष 20 बच रहा है।
पैंतालीस से भाग देने पर शेष तीस बच रहा है और पचपन से भाग देने पर शेष चालीस बच रहा है। तो मेन रोल में संख्या क्या क्या है आपका? पैंतीस है, पैंतालीस है और पचपन है। इन तीनों का LCM निकलेगा तो कितना आएगा? पाँच से कटेगा, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच पैंतालीस, अब ग्यारह पच्चीस पचपन। अब नहीं कटेगा तो गुना कीजिएगा तो ग्यारह में नौ से गुना ग्यारह नौ निन्यानवे, सात पच्चीस पैंतीस, निन्यानवे में पैंतीस से गुना कीजिए, क्या आया आपका चौंतीस सौ पैंसठ है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे सब में ना पंद्रह पंद्रह संख्या का अंतर है। पैंतीस में से पंद्रह गया बीस, पैंतालीस में से पंद्रह गया तीस और पचपन में से पंद्रह गया चालीस, यानी सब में पंद्रह पंद्रह घटा है। तो इसमें भी आपका पंद्रह घट जाए, घट जाएगा तो आपका आ जाएगा पाँच में से पाँच गया जीरो, छः में से एक गया पाँच, यानी चौंतीस सौ पचास जो होगा आपका सही उत्तर होगा। आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर होगा। अगला सवाल लिखा हुआ है, वह सबसे छोटी संख्या जिसमें तीन बढ़ा दिया जाए तो इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस और पैंतीस से पूरी तरह विभाजित हो जाता है, तो उस संख्या को आपको निकालना है। सबसे पहले इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस और पैंतीस का हम LCM निकालेंगे। आप देख सकते हैं तीन से जाएगा, तीन से तो इक्कीस, पच्चीस, तीन में सत्ताईस, पैंतीस ऐसे ही आ गया, ठीक है। फिर तीन से जा, नहीं जाएगा, अब जाएगा पाँच से, सात पचास पच्चीस, नौ पाँच सत्ते पैंतीस, अब जाएगा सात से एक पाँच नौ एक। तो आप गुना कीजिएगा नौ पचे पैंतालीस और सात पचे पैंतीस, पैंतीस दिया एक सौ पाँच, एक सौ पाँच में पैंतालीस से गुना कर कीजिएगा, पचास पच्चीस के पाँच हज़ार दो जीरो और दो और एक पाँच पाँच, पाँच के बीस के जीरो दो जीरो और दो और एक चार चार, यहाँ पर पाँच दो सात चार, सैंतालीस से पच्चीस आया। यहाँ पर तीन बढ़ाने के लिए कह रहा है तो, तो तीन ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, तो आप माइनस कीजिएगा तो क्या आएगा आपका, पाँच में से तीन गया दो, फिर दो सात चार, यानी सैंतालीस सौ बाईस जो होगा आपका सही उत्तर होगा। आप ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर सकते हैं। तो और आपके पेपर में इस टाइप के सवाल बनाने के लिए आएंगे तो आपको बनाने आना चाहिए। आप इसको अपने नोटबुक में नोट कीजिए और सारे सवाल को बार बार रिपीट करते रहिए, देखते रहिए, क्योंकि आपके पेपर में इसी टाइप से सवाल आएंगे, ठीक है। अगला सवाल है, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है आपको जिसे 9, 12, 16 और 30 से भाग दिया जाए तो हर बार शेष तीन बच जाता है। तो सबसे पहले आप हमेशा की तरह LCM निकालिएगा। लगभग लगभग सारा सवाल एक जैसा ही है, तो आप इसका LCM निकालिएगा तो क्या आएगा आपका, ये जाएगा दो से नौ उतर गया, दो छः बारह, आठ आया, यहाँ पंद्रह है, फिर दो से नौ आ गया, फिर छः दो तीन छः हुआ, फिर यहाँ पे दो चौका आठ, फिर पंद्रह आ गया। गुना करेंगे हम, पाँच चौका बीस, बीस तीन साठ, साठ तीन एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी दूना के तीन सौ साठ, तीन सौ साठ दूना के सात सौ बीस। और यहाँ पे बोल रहा है कि तीन शेष बच जा रहा है, तो आप यहाँ पे तीन ऐड कीजिएगा तो क्या होगा, सात सौ तेईस जो होगा आपका सही उत्तर होगा। आप ऑप्शन नंबर ए पर टिक कर सकते हैं। इस अगला सवाल भी थोड़ा बहुत पिछले वाले सवाल से मिलता है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे पैंतीस, पैंतालीस और पचपन से भाग देने पर आपका शेष अठारह, अट्ठाईस तथा अड़तीस बचे। ठीक है, सबसे पहले हम इन तीनों का LCM निकालेंगे, पैंतीस का, पैंतालीस का और पचपन का। तो आप LCM निकालिएगा तो ये जाएगा आपका तीन से, से नहीं पाँच से कटेगा, पाँच से पैंतीस, पाँच पैंतालीस और ग्यारह पच्चीस पचपन। अब नहीं कटेगा तो गुना कीजिएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे और गुना सात पच्चीस पैंतीस, गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच हर से चार, नौ पच्चीस पैंतालीस चार उनचास, फिर नौ सत्ताईस सात हासिल दो, नौ सत्ताईस दो उनतीस, इसको जोड़िएगा पाँच छः चार दो, चौबीस सौ पैंसठ आया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं आपका जो ये दे, ये है ना, जो ये पैंतीस से अठारह शेष बच रहा है तो ये कितना कम है, सत्रह। पैंतालीस से आपका अट्ठाईस शेष बच रहा है तो कितना कम है, सत्रह ही। पचपन से आपका अड़तीस शेष बच रहा है तो ये भी आपका सत्रह ही कम है। इसका मतलब क्या, तीनों में सेम सेम अंक ही कम है। तो आप इसमें क्या कीजिएगा, सत्रह माइनस कीजिएगा तो आपका कितना आएगा, पंद्रह में से सत गया आठ, यहाँ पे पाँच में से एक गया चार, उत्तर हो जाएगा चौंतीस सौ अड़तालीस जो होगा आपका सही ऑप्शन होगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका राइट ऑप्शन होगा। इस टाइप के सवाल पूछेंगे तो आप सबका LCM निकाल लीजिएगा, उसके बाद जो आंसर आएगा आपका देखिएगा कितना कितना शेष कम कम है, सबका अंतर निकालिएगा, सबका अंतर लगभग लगभग सेम ही आएगा, तो उस सेम अंतर को आप टोटल मतलब LCM में माइनस कीजिएगा तो आपका सही उत्तर आ जाएगा। अगला इक्कीस नंबर सवाल है, नापने के तीन छड़, तीन गो छड़ है, क्रमशः चौंसठ सी एम का है, एक अस्सी सी एम का है और एक छियानवे सी एम का लंबा है। इनमें से कोई भी छड़ प्रयोग करके कम से कम किस लंबाई का कपड़ा पूरी तरह मापा जा सकता है। तो सबसे पहले आप इन तीनों का लघुत्तम निकालिएगा, चौंसठ का, अस्सी का और छियानवे का। तो दो से जाएगा बत्तीस चौंसठ, यहाँ पे चालीस दूना अस्सी, अड़तालीस दूना छियानवे, फिर दो से सोलह, बीस, चौबीस, फिर दो से आठ, दस, बारह, फिर दो से चार, पाँच, छः, फिर दो से दो, पाँच, तीन, अब गुना कीजिएगा तीन पच्चीस पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, तीस दूना साठ, साठ दूना एक सौ बीस, एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस, दो सौ चालीस दूना चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी दूना के नौ सौ साठ आपका LCM आया, ठीक है। एंड ये जो है सेंटीमीटर में है और आंसर जो दिया है मीटर में दिया है, तो आप इसको मीटर में बदलिएगा तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए आप क्या कीजिएगा, सौ से भाग कीजिएगा तो कितना आएगा आपका 9.6 आएगा, यानी 9 मीटर 60 सीएम जो होगा आपका सही उत्तर होगा। आप ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर सकते हैं। इस अगला और लास्ट क्वेश्चन है आपके LCM चैप्टर का, बिहार Polytechnic Paramedical या बिहार ITI का मैथ का सिलेबस का, मैथ का LCM चैप्टर का ये लास्ट क्वेश्चन है। इसी 22 को सवाल है LCM से संबंधित, इसी टाइप से सवाल आपके पेपर में आएंगे। आप सारे सवाल को अपने नोट को बुक में नोट कीजिएगा, कॉपी में नोट कीजिएगा, ठीक है। लास्ट सवाल आप देख सकते हैं, पटना, रांची तथा धनबाद दो तीनों क्या है बिहार के जिले हैं। पटना, रांची तथा धनबाद के चौराहों पर यातायात की बत्तियां क्रमशः 48 सेकेंड, बहत्तर सेकेंड और 108 सेकेंड क्या में बदलती है, तो आठ अनुपात बीस अनुपात डबल जीरो पर जले तो पूरी पुनः एक साथ कितने बजे जलेगी। तो आप सबसे पहले सबका LCM निकालेंगे। जब भी एक साथ वाला बात आएगा आपको LCM निकालना होगा। 48 का, बहत्तर का, 108 का LCM निकालिएगा तो दो से जाएगा, यहाँ चौबीस हुआ, यहाँ छत्तीस हुआ, यहाँ चौवन हुआ, फिर दो से बारह, अठारह, सत्ताईस, फिर दो से छः, नौ, सत्ताईस, फिर तीन से दो, तीन, नौ, फिर तीन से दो, एक, तीन, तीन दूना छः, छः अठारह, अठारह तीन चौवन, चौवन दूना एक सौ आठ, एक सौ आठ दूना दो सौ सोलह, दो सौ सोलह दूना के चार सौ बत्तीस आया आपका LCM, ठीक है। तीस सेकेंड है, चार सौ बत्तीस सेकेंड को आप मिनट में बदलिएगा तो साठ से भाग कीजिएगा, कीजिएगा ना जी, एक मिनट में साठ सेकंड होता है। जैसे करेंगे सात बार में चार सौ बीस होगा, ये दो हुआ, यहाँ पे एक आया कट गया, पौने में जीरो तो रहेगा, सात दूना के एक सौ बीस कट जाएगा, तो आपका कितना आया सात मिनट लगभग बीस सेकेंड। अब इसको आप अनुपात में रखिएगा यहाँ पे, तो आठ अन-, आठ अनुपात बीस अनुपात डबल जीरो जो है ना, आप इसमें सात और दो जोड़ दीजिएगा तो आपका क्या होगा, यहाँ पे आठ का आठ हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा बीस सत्ताईस हो जाएगा, आठ हो गया, सत्ताईस हो गया, और ये आपका डबल जीरो में ऐड कीजिएगा तो लगभग लगभग में ये आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका सही उत्तर होगा, आप इसी पर टिक कीजिएगा। तो नंबर सिस्टम और LCM का लगभग दो और दो चार वीडियो खत्म कर दिया। हम ऐसा ही आपके सारे चैप्टर खत्म कर देंगे, बस आप हमारे वीडियो का साथ दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे मिलेंगे बहुत जल्दी ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।